मश्कार दूस्तों मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम फिजिकल एडुकेशन की नाइन्थ इनेट साइकोलोजी इन स्पोर्ट को देखने वाले हैं तो दोस्ता हम देखते रहें इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत इकमाल नमल क सब्सक्राइब करने वाले हैं तो आज किस वीडियो के अंदर हम लेटेस्स के साब से इस चैप्टर को कवर करेंगे साथ यहां पर में इमेजिस के महाधियम साब को बताऊंगा तो और बहुत अच्छे से आपको चैप्टर समझ में आ जाएगा साथ ही हम यहां पर प्रिव सब्सक्राइब को और इस यूनिट का नाम है साइकलोजी एन इस पूर्स देख लेता हम इसमें क्या क्या पढ़ना है फर्स टॉपिक के परस्नालेटी इसके अंदर हम इसके टाइपस डेफिनेशन तिन जंग भाई का क्लासिफिकेशन और बिग फाइफ तेयोरी को देखने वाले हैं बरते में आगे फर्स टेपने पास परस्नालिटी उसकी क्या डेफिनिशन ही क्या उसके टाइप सें ट्रेट सें तो जो वर्ड है परस्नालिटी इसको डिराइफ किया गया एक लेटिंग शब्द परसोना से जिसका मतलब होता है मास्क मास्क मतलब मुखोटा यह और कोविड-90 में जो मास्क लगाते हैं वो नहीं वो जो कृष्ष वाला मास्क रहता है उस थरे का मास्क तो बेसिकली परसनालिटी एक मास्क है जिसका यूज किया जाता है किसे बीडिविजवल के द्वारा सोसाइटी और इन्वार्मेंट से डील करने के लिए जैसे एक्ज पर जा रहा है जैसे उसका बदल रहा है वहाँ पर एक दम भीगी बिल्ली बन जा रहा है तो यहीं होते परसनालिटी तो परसनालिटी बेसिकली कवर करती एक और और बिएवियर क्वालिटी किसे बीडिविजवल की तैन आप यह अल्टरनेट डेफिनिशन में लिख सकते ह किसी भी इंडिविज्वल के इस्ट्रक्चर का उसके बिहेवियर इंट्रेस्ट एप्टिटूट्स कैपसिटी और अगर आपसे पूछा जाता है कि आपको परसिनालिटी को क्लासिफाई करना है तो आप इस तरह से टेबल बना सकते हैं एक है विलियम हर्बर शेल्डन का क्लासिफाई किया है वही पर जो जंग भाई अपने जंग एक इनसान का नाम है इन्होंने इस तरह का चार्ट बना किया जाना और इनको लिग देना एक एक लाइन के बारे में लिग देना अभी मैं आपको बताऊंगा ठीक सो जंग भाई के क्लासिफिकेशन में इंट्रोवर्ट एक्स्रोवर्ट एंबिवर्ट इसको मच्चे से पढ़ेंगे सी आपके सिलिबस में डारेक्ली मेंच्वेंड है तो अगर सबसे पहले हैं एक्टो मेजो और से सुमो पहलवान ठीक है तो इनका वेट जाता रहेगा एंडूरेंस कम रहेगा इस्टरंथ जादा रहेगी तर इसके बाद आ जाते हैं अपने पास मेंटल बेसिस पर क्लासिफिकेशन जंग भाई का यह सिलिबस में डारेक्ली में इंट्रोवर्ट मतलब एक ऐसा व्यक्त इंट्रोवर्ट का एंड यह फ्रेंडली है कॉन्फिडेंट लाइवली है और एक्दम लीडर्शिप की भूमिका निभाता है इसके बाद आ जाता अपने पास एंबी वोर्ट क्या होते हैं ऐसे लोग रहते हैं जिनके पास मिक्स ट्रेट रहता है यह इंट्रोवर्ट और का एक कॉम्बिनेशन रहते हैं इसको अपन एंबी वर्ट बोलते हैं तेन बिक फाइब परस्नालिटी अब हम इसको देखने वाले है ना तो इसको याद करने के लिए एक छोटा सा कीवर्ड जिसको अपन ओशन बोलते हैं समुद्र है ना तो ओ सी ए अन ओ फॉर आ जाएग तो फर एक्जामपल आपको देखना है कि यह पर्टिकुलर बंदा ओपन है या फिर नहीं तो आप इन सारे पेरामिटर्स को देखोगे सेम विद कॉंसेंट के इसने से एक्स्टावर्जन एग्रिबल और नुरॉटिसम कई बार एक्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है क तो आप महाँ पर बिल्कुल सोफा पे पहन कोपी लेकर बैटे हो फोस्ट प्रामिटर आप देख रहो ओपनेस है या फिर नहीं इस पर्टिकुलर विक्ति में तो आप देखोगी कि क्या वह क्रिएटिव है क्या वह इंटेलिजन्ट है क्या वह थिंकिंग करता है या फिर अगर आप उसको लोई स्कूर दोगे अगर वह कॉश्यस है कियरफुल है रिजिड है इन फ्लेक्सिबल है तो आप उसको लोई स्कूर दे दोगे तेन कॉंसिंटेस नेस वाला कैसा प्रामिटर आप चेक करोगी कि क्या वह वह वक्ति ऑर्गिनाइज डिपेंडेबल डिटर वर्जन तो अगर कोई वक्ति वाम है चीरफुल है तो भाई एक्स्ट्रा वर्जन है इसके लिए आजाए का आपके पास अफेक्शनेट लविंग और अगर यह सारी क्वालिटी इस उसके अंदर है तो अगर उसका लोई स्कोर आ रहा है इस वाले में निरोटिसम में मतलब तो अच्छी बात है इसका मतलब है कि रिलेक्स्ट है और नेगिटिविटी को ज्यादा उससे ना कोई दिक्कत नहीं होती उसको और स्टेबल उसका मूड रहता है तैन एक एक करके अगर हम इसको और डीटिल में देखें तो ओपनने जैसे हमने देखा है ना टेस्ट करने क जैसे कंपीट कर लें इसा नहीं बस डर के बैठ जाए एक्स्ट्रा वर्जन मतलब जो एनर्जेटिक है पॉजटिव है और शोचलेबल है टॉकिटिव है तो उसको आप एक्स्ट्रा वर्जन में डालोगे एग्रीबल में मतलब जिसके अंदर एक सेंस ऑफ कोपरेशन है व और एंजाइटी और इन सारी चीज़ों को भी कंट्रोल कर लें नेक्स्ट आ जाता इपने पास एग्रेशन तो एग्रेशन बेसिकली एक कोई भी फिजिकल या बर्वल भीएवियर रहता है जो कि डारेक्टेट रहता सीधा तो और फार्मिंग अधार ठीक है तो यहां पर ह हम चाहते हैं कि किसी सामने वल्यषी बर्यखती बोलते हैं और उर वही ौर इसके नदर हुम सामने वाले पर और डीटेल में अगर आपको लिखना हो तो यह तीनों पॉइंट्स मेंशन करके आना या बाइचांस अगर आपसे टेबल बनानी के बोलता है तो भी आप यह वाले टेबल बना किया जाना तो होस्टाल एग्रेशन में क्या होगा आप सामने वालों को चोड़ प्रताना चाहते हो ना भले वह फिजिकल हो या फिर मेंटल हो जैसे एक्जामपल के तरुप एक बाउंसर फेकना क्रिकेट में बाउंसर क्या होती है गेंद को बहुत मिड्यू पिच पर टपका खिलाना और बिल्कुल वह आपके के उपर से निखल यह हो सकता है आपके सर को हाड्ड भी करते हैं आपके है प्रिशब पंद आया आते ही चक्के मारने लग गया तो वह क्या है वह एक एग्रेशन है लेकिन इंस्ट्रूमेंटल है तीम जीते की वाई जब उससे तेन इसके बाद कैसे आप कंट्रूल कर सकते एक्रेशन तो एक्जाम में आ सकता है ना तो योग लुग मेडिटेशन एक्सराइज यह सब आपको लिख नहीं है उसके साथ साथ आप यह भी लिख सकते हों प्रेश करो आप नौन एग्रेशन भीएवेड बतलब जैसे धोनी और कोहली तो धोनी माना जाता है नौन एग्रेशिव है तो किसको प्रेश करो आप नौन कारे में पढ़ेंगे इस्ट्रेस मेनेजमेंट कैसे करना यह सिखाया जाए प्लेयर को पॉजिटिव एक इंवार्मेंट बनाया जाए तैन उसके बाद इंपोर्टेंस ऑफ इवेंट बताया जाए प्लेयर को कि भाई व्ल्ड कप है फाइनल मैंचे फाल्ट ही एग्रेशन म पॉइंट है वह है साइकलोजिकल एट्रिब्यूट इन इसपोर्ट टीक है तो कौन कौन से वह एट्रिब्यूट से पहला जाता है अपने पास सेलफ एस्टीम मतलब होता है कि कैसे हम अपने आपको वैल्यू करते हैं हमारी खुद की क्या इमेज है मारे सामने इसको अपर कर सकते हो self-confidence से भी तो क्या-क्या sign है आपके self-esteem के कि हाँ आपको एक competence feel हो रहा है आपको अच्छा लग रहा है अंदर से belonging ने से वाँ पर है आस-पास का महौल ऐसा है कि बिल्कुल आपको असा लगता है कि हाँ भाई मैं इस महौल से belong करता हूँ इसके बाद क्या वो साइन से जिससे आपको पता लगेगा कि यार मेरा जो सेल्फ एस्टीम हो लो है तो पहला है कि आप खुद पर ही ट्रस्ट नहीं करेंगे कॉंस्टेंटली दूसरे से अपने आपको कंपेर करना सामने वाले को प्लीज करने वाला रखना कि भाई मतलब बस है ना चापलूसी वाला माहूल तैन उसके बाद यूफी लिटल आपको इस अलकता है कि एक अपने पास साइन से लो एस्टीम के अगला आजाता है मेंटल इमेजरी नामसी क्लियर हो रहा है कि आपके दिमाग में किसी भी पर्टिकुलर व्यक्ति की या खुद की क्या इमेज है ना जब खुद की बात आ जाए तो वो तो आजाईगी सेलफ जाती है इतना इनतर है चाहिंने वक्ति की आप ठीचर के बारे में क्याrias रही नशचते हो है आप अपने शेड्लिन इसे में पर आप किसी ठीज को में घटनते हैं तो में नहीं में हो जाती है। next आजाता है इपने पास पास self talk self talk का मतलब है कि कैसे आप खुद से बात करते हो है ना and basically खुद से बात करना अपनी inner आत्मा से बात करना तो अब self talk में और क्या क्या जाएगा तो आप अपने खुद से ही बात करोगे और जो भी आपके ठोट्स निकल के बाहर आएगे तेन इससे पता लगेगा कि यार आप कितना विश्वास करते हो और क्या आपके दिमाग में क्या आई आइडिया जोath Miranda के आपके पास किस चीज की जरूरत है आपको उस चीज को सुधारने के जरूरत है दें नेक्स्ट आ जाता है लास्ट पॉइंट अपने पास गोल सेटिंग गोल सेटिंग का मतलब क्या होता है एक ऐसा एक्षिन प्लान बनाना अपने लिए जिससे आप खुद को मोटिवेट कर सको और गाइ सब्सक्राइबल एक रियल डेड्लाइन रहे और इस प्रेसिक रहे के बाइसा मुझे एंसी आटी पूरी कवर करने हैं हिस्ट्री की मेजरेबल कि हाँ इसमें 11 चेप्टर मुझे कवर करने एक गोल जो कि आप अचीव कर पाऊ वही रखना है ना ऐसा नहीं कि एक दिन में च इतनी आपकी capability उतना ही गोल बनाओ नेक्स टाइम बाउन तो टाइम बाउन होना बहुत इंपोर्टेंट यार गोल का तभी आप उसको अचीव करने के लिए काम कर पाऊगे अब एक चोड़ा सब्डेट में आपको दे देता हूं यार अभी festive season चल रहा है और आप बिलकुल में अगर आप लेते हैं तो आपको 20% का flat discount यहां पर देखने को मिलेगा एंड इसके लिए आपको यूज करना पड़ेगा कोड एपीपीड हंड्रेट चैसे 20% का discount मिलेगा क्या वाइद है तो यहां पर अनकेडमी पर बिलकुल आपको structured वे में किसी भी चीज को पढ़ने का मौका मिलता है मैं खुद आपको यहां पर English and physical education पढ़ाता हूं तो आप मुझसे भी आपर connect हो सकते और पढ़ाई कर सकते हैं कोई भी दिक्कत हो डाउट हो क्यों तो मुझे comment box में बता देना और जो भी best offer रहे हैं आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हैं वह आपके लिए एक्टिविट हो जाएगा आपको नए thoughts आएंगे आपके अंदर क्या ideas हैं क्या question है किस पर बिलीफ करते हो वह सारी चीज़ें आपको पता लगेगी तेन टेबल आपको बताने हैं जिसमें तीन personality के आपके लिए परसनालिटी शब्द को कहां से डिराइब किया गया लेटिन वर्ट पर सुना ऑप्शन नमबर ए तेन ट्रेट्स ऑफ हाई सल्फ कॉंफिडेंस शूशल फ्रेंडली कॉंफिडेंस यह सब लाई करते कहां पर तो यह एक्स्ट्रोवर्ट परसनालिटी के अंद नाम से जानते तो इसको हम फाइफ एक्टर मॉडल के नाम से भी जानते हैं बीएवियर जो की केरिड आउट है तो वोट्स हामिंग अदर तो क्या हो जाएगा एगरेशन इसके बाद अगला है कि कोई भी फिजिकल बीएवियर जिसमें आप इंटेंशनली एम करते हो सामने तो वही ओशन ट्रेट्स में से कोई भी तीन आपको अपर बताने हैं तो दोस्तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपके कोई भी डाउट्स हों सवाल या सुझाओं तो उसको आप जरूर से कॉमेंट मुट भी डाउट्स